नमस्कार, मैं हूं मोहित वर्मा और आप ये लाइव सीधी तस्वीरें देख पा रहे हैं। इस समय जिला यमुनानगर के मॉडल टाउन, ये एक पोश इलाका पड़ता है जहां पर कल ये लोग इनके घर में ए, जो डेथ हो गई थी उसके फूल प्रवाहित करने के लिए लोग हरिद्वार गए थे। तो कल दिन दिहाड़े इनके घर में चोरी की वारदात को अंजाम दे दिया जाता है। जैसा कि आप लोग लाइव तस्वीरों में देख सकते हैं, काफ़ी भारी कैश और गोल्ड का यहाँ पर नुकसान हो जाता है। जैसा कि तस्वीरें आप देख सकते हैं, चोरों ने यहाँ पर जो देख सकते हैं तस्वीरें, चोरों ने बेड से लेकर अलमारियाँ तक यहाँ पर तोड़ डाली है। जैसा कि आप लोग तस्वीरें देख सकते हैं। और साथ ही साथ मैं बता दूं, अंदर की जो अलमारियाँ, अंदर का जो मैं हाल दिखा दूं आपको, अंदर के हालात ऐसे हैं कि अलमारियाँ यहाँ पर सारे ताले तोड़े हुए हैं चोरों ने। देख सकते हैं सबसे बड़ी चोरी जो है नज़र आ रही है। आए दिन जिला यमुनानगर के अंदर चोरी की वारदात जो अंजाम दी जा रही है, देख सकते हैं तस्वीरें। और मैं आपको बता दूं, चोर चोर जो है मेन गेट से नहीं आए, चोर जो है मेन गेट से ताला तोड़कर नहीं आए। चोर लोग घर के पीछे से, ये जो दीवार आप देख सकते हैं, दीवार को यहाँ से फाड़ करके घर के अंदर सेंध लगाई है। देख सकते हैं चोरी की वारदात किस तरीके से पूरी प्लानिंग के साथ, जिस प्रकार से ऐसा लग रहा हो कि यहाँ पर जो है पूरी प्रॉपर तरीके से प्लानिंग की गई हो कि ये लोग घर से बाहर जाएंगे और पीछे से चोरी की वारदात को अंजाम दिया जा सकता है। देख सकते हैं लाइव तस्वीरों में अंदर से जो सभी अलमारियाँ यहाँ पर तोड़ी हुई है। बता रहे हैं भारी संख्या में पाँच सात लाख के नियर अबाउट यहाँ पर कैश था, क्योंकि जो बताया जा रहा है यहाँ पर एक लड़का है अर्पित, जो उनकी मदर है वो कैंसर पेशेंट थी, जिनके लिए इलाज के लिए पैसा रखा हुआ था, पर लेकिन अफसोस उनका इलाज के दौरान ही उनका निधन हो गया। साथ ही फूल प्रवाहित करने के लिए हरिद्वार गए थे। देख सकते हैं घर के एक बुजुर्ग माता जी यहाँ पर है और यहाँ पर कपड़े ठीक करती नजर आ रही है। माता जी, ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ?
ਕੱਲ੍ਹ ਹਰਿਦੁਆਰ ਗਏ ਸੀ ਬੇਟਾ, ਬਹੂ ਦੀਆਂ ਅਸਥੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਹ ਕਰਨ ਗਏ ਸੀ। ਸਵੇਰੇ ਅਸੀਂ ਪੌਣੇ ਅੱਠ ਨਿਕਲੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸੱਤ ਵਜੇ ਆਏ ਹਾਂ।
ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 7 ਵਜੇ ਆਏ।
ਹਾਂਜੀ, ਆਏ ਹਾਂ ਤਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਤਾਲਾ ਬਾਹਰੋਂ ਲਗਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆ ਕੇ ਤਾਲਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਤਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਅੰਦਰੋਂ ਬੰਦ ਸੀ, ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਿਆ। ਦੇਖ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਹੌਲੀ ਜਿਹੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਕੱਪੜੇ ਬਿਖਰੇ ਪਏ ਨੇ, ਅਲਮਾਰੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਪਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਹੈ। ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦ ਖੋ ਤੋਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਖੋਲ੍ਹੇ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਆ ਕੇ ਲੱਤ ਮਾਰ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ। ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਅੰਦਰ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕੁੰਡੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ।
ਅੰਦਰੋਂ ਕੁੰਡੀ ਵੀ ਲਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਮਾਤਾ ਜੀ?
ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੁੰਡੀਆਂ ਲਾ ਗਏ ਸੀ, ਇੱਕ ਤਾਲਾ ਬਾਹਰੋਂ ਲੱਗਾ ਸੀ। ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰ ਕੁੰਡੀ ਅੰਦਰੋਂ ਲਗਾ ਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣਾ ਖਾਣਾ ਖਾ, ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ, ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਦੋ ਤਿੰਨ ਘੰਟੇ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ।
ਜੀ।
ਅੱਛਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਘੁਸ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਕੌਣ ਹੈ। ਫਿਰ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਇਤਨੀ ਦੀਵਾਰ ਟੁੱਟੀ ਪਈ, ਸੇਂਧ ਲਗਾ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਅੰਦਰੋਂ ਵੜੇ ਨੇ।
ਤੇ ਸ- ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਅ, ਤਾਲੇ ਤੋੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਲਮਾਰੀਆਂ ਦੇ?
ਹਾਂਜੀ, ਅਲਮਾਰੀ ਤੋੜੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਬਕਸਾ ਸੀ, ਬਕਸੇ ਮੇਰਾ ਸੋਨਾ ਵੀ ਸੀ, ਪੈਸੇ ਕੈਸ਼ ਵੀ ਸੀ, ਸੋਨਾ ਵੀ ਸੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਬਹੂ ਪਹਿਲੇ ਬਿਮਾਰ ਸੀ, ਹੋਸਪਿਟਲ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ, ਮੰਮੀ ਤੁਸੀਂ ਉਤਾਰ ਕੇ ਰੱਖ ਲਓ ਗਹਿਣੇ, ਉੱਥੇ ਕੌਣ ਸੰਭਾਲੇਗਾ? ਉਹ ਮੈਂ ਉਤਾਰ ਕੇ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਬਹੂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ, ਉਹਦੀ ਕਿਰਿਆ ਅਸਥੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਹ ਕਰਨ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹ ਗਹਿਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਪਰਸ।
ਸੋ ਅਰਪਿਤ ਗਿਆ, ਮੇਰਾ ਪੋਤਾ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਲੈਣ, ਡੈਥ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਉਹ ਲੈਣ ਗਏ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਬੈਂਕ ਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਘਰ ਹੀ ਪਏ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਤਨਾ ਭੇਤ ਸੀ ਕਿ ਬਹੂ ਦੇ ਗਹਿਣੇ ਪਾਏ ਦੇਖੇ ਨੇ ਫਿਰ।
मतलब कि मतलब कि माता जी आपको लगता है कोई ना कोई भेदी है कि आज ये बाहर जाएंगे, इनके घर पड़ा है।
हाँ भेज दिए बेटे, कोई भी जो भी है, जो भी है।
जी, तो आपको कैसा लग रहा है?
तो
एक तो घर में दुख था, ऊपर से।
मैं क्या करूं बेटा, बेटा मेरा पहले गुजर गया, बहू दस दिन पहले गुजरी है, अब मेरा एक पोता है बस। अब सारी ज़िंदगी भर की जो मेरी कमाई बस यही थी। कुछ बीमारी पे लगी, एक की बीमारी, कुछ दूसरी बीमारी, बाकी रही सही कसर इन्होंने पूरी कर दी। कैश रखा हुआ था, प्लाट बेचा था मैंने दुकान का कासापुर, वो मैंने पाँच लाख कैश था, वो ढाई लाख वो था, ढाई लाख बयाना पकड़ा था, ढाई लाख वो था, एक सवा लाख बच्चे की दुकान की वटक थी रखी हुई कि मैं इसकी तेरहवीं के बाद सामान भरूंगा, वो भी था। और मैं जितना ऊपर से किराया लेती थी अलग रखती थी, दुकान से खर्चा चलाती थी, वो पैसे इकट्ठे करके मेरे पास छः लाख रुपया था। तो रखती इसलिए थी कि बच्चा हॉस्पिटल में बहू भर्ती है, कैंसर हॉस्पिटल अम्बाला, वो आता था मम्मी पचास दे दो, साठ दे दो, क्योंकि कैंसर का आपको पता है पच्चीस पच्चीस हज़ार के इंजेक्शन लगते हैं, बीस हज़ार पच्चीस हज़ार, एक एक टेस्ट पैंतीस पैंतीस हज़ार का। वो चार दिन के बाद आता था, पैसा ले जाता था। मैंने कहा बैंक में रखूँगी, निकालेगा कौन, मैं चल नहीं सकती, खड़ी नहीं हो सकती, सुन सुनती भी ज़्यादा नहीं, कम सुनती हूँ। तो मैं जब बैंक के क्या करूँगी, मुझे तो पैसा चाहिए, तो मैंने घर में इसीलिए रखा हुआ था।
माता जी कितना पैसा था और कितना गोल्ड?
मेरा बेटे गोल्ड जो बहू ने पहना हुआ था, चार चूड़ियाँ थी, चेन थी, ये कान के ये सहारे और साथ में टापस, और एक उसकी रिंग थी बहू की, एक रिंग मेरे बेटे की थी, और ये चांदी का कड़ा पता नहीं कैसे छूट गया उनका सामान में।
जी, उनका छूट गया।
नहीं मतलब मेरे बेटे का था, वो छूट गया, बाकी सारा ले गए।
जी, अच्छा, आपके बेटे वो छूट, बाकी सारा ले गए।
पाँच छः, हाँ जी, मेरा कम से कम सात आठ तोले, दस बारह तोले होगा, चार छः चार आठ तो चार चूड़ियाँ थी छः तोले की, तीन तोले की चेन थी, ये कान के टापस अंगूठियाँ, मतलब दस बारह तोले सोना मेरा गया है।
दस बारह तोले सोना गया। तो देख सकते हैं ये बुजुर्ग माता जी हैं जिनका बेटा पहले ही इस दुनिया में नहीं रहा और साथ ही साथ इनकी बहू जो काफ़ी बीमार रहती थी, जिनको कैंसर पेशेंट थे, जो लगातार उनका पिछले काफ़ी लंबे समय से इलाज चल रहा था, काफ़ी लाखों रुपया खर्च चुका था और जो दुकान जो बेची थी उसकी जमा पूंजी जो इन्होंने रखी हुई थी कि चलो इलाज में काम आएगी, पर लेकिन देख सकते हैं कल ये हरिद्वार फूल प्रवाहित करने गए। कुछ समय पहले इनकी जो बहू है उनकी डेथ हो गई थी, कैंसर पेशेंट थी। तो देख सकते हैं मौके का फ़ायदा उठा करके यहाँ पर चोरों ने सेंध लगा दी है। और भी क्या क्या आपको लगता है कि यहाँ पर कोई भेदी का ही काम है किसी का?
हाँ जी, ये भेदी का ही काम है ये, क्योंकि और किसी को नहीं मालूम था, उस उन्हीं को हम बोल के गए थे।
किनको बोल कर गए?
किसी को नाम नहीं बोलेंगे अभी हम, जब तक हमें सुरक्षा नहीं मिलेगी, क्योंकि
किसको नाम नहीं बोलेंगे।
मतलब कि कहीं ना कहीं शक है,
मेरे बिल्कुल शक है, शक क्या पक्का यकीन है, क्योंकि और किसी को नहीं मालूम था और ये काम भेदी नहीं किया है, क्योंकि जहाँ से एंट्री की गई है।
पक्का यकीन है। क्या उनको ये भी पता था कि कैश भी है घर में, गोल्ड भी पड़ा है, ऐसी चीजें भी?
बीमार रहती थी, आए दिन पैसा देते थे निकाल निकाल के दवाइयों के लिए, काफ़ी बीमार थी।
मेरी बात सुनो, बा, निकाल निकाल के देते थे बिल्कुल। तो शक तो देखो हर किसी को पड़ जाता है कि घर से निकाल के देते हैं, इसका मतलब घर में इन्होंने पैसा रखा हुआ है, क्योंकि कैंसर पेशेंट को आपको मालूम है कि बहुत
जी बिल्कुल।
और बहू ने पहले पहने थे, वो भी देखे, मरने के बाद उतारे, वो भी देखे सारे पैसे, उनको सोने का भी आइडिया होगा।
पैसा चाहिए। हाँ हाँ वो भी देखें। हाँ होगा बिल्कुल।
जी, तो कहीं ना कहीं शक है आपको। तो देख सकते हैं इन्हें कहीं ना कहीं
हाँ जी।
मैं जब नाम नहीं, सुनो,
शक है। जी,
जब तक हमें पुलिस सुरक्षा नहीं मिलेगी।
नाम नहीं बताएंगे जब तक मुझे पुलिस की सुरक्षा नहीं मिलेगी। देखो बेटा चला गया डेढ़ साल पहले, बहू चली गई दस दिन पहले, एक पोता बचा है। जब तक उसको पुलिस सुरक्षा नहीं दूंगी मैं नाम नहीं लूँगी।
पोता और आप ही रह गए हैं बस।
बस।
तो देख सकते हैं माताजी काफ़ी परेशान हैं क्योंकि अब ये पोता और ये अकेली माताजी इस घर के अंदर रह चुकी हैं और काफ़ी परेशान हैं क्योंकि घर के अंदर दुख भी था और साथ ही साथ इतनी बड़ी चोरी। देख सकते हैं एक एक कागज़ यहाँ पर खंगाल कर देखे हुए हैं, कुछ यहाँ पर सिक्के भी खोल करके देखे हुए हैं। जी देख सकते हैं सामने तस्वीरें भी, और इसमें भी जो कपड़े हैं वो भी दूसरे कमरे की तस्वीरें दिखा दूं। कपड़े और दूसरी अलमारियां जो सामने अलमारियां हैं सबके ताले तोड़े हुए हैं, देख सकते हैं तस्वीरों में। और कहीं ना कहीं सुरक्षा की मांग भी कर रहे हैं क्योंकि इनको कहीं ना कहीं खतरा है। देख सकते हैं छो-, छोटा मोटा सब सामान यहाँ पर खंगाल करके देखा हुआ है कि कहीं कोई पैसा लत्ता और तो नहीं बचा। और फुल प्लानिंग के साथ ये काम किया हुआ है, प्लानिंग के साथ ये काम किया हुआ है क्योंकि भेदी, इनका जो शक है कि भेदी है जिसको पता था कि कल हम फूल प्रवाहित करने जाएंगे, तो ये सुरंग देखिए किस प्रकार की सुरंग यहाँ पर बना करके दिन दिहाड़े चोर एंटर हुए हैं। तो अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जिला यमुनानगर के अंदर किस प्रकार के हालात हो चुके हैं जो आए दिन जो चोरियों का अंजाम देते हुए नज़र आ रहे हैं। तो अब मुझ मोहित को दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।